मैं हूं Abhishek Bareth और आप देख रहे हैं dhamchik. भारतीय जनता पार्टी ने शिवराज सिंह चौहान, डॉक्टर रमन सिंह और vasundhara raje को पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नियुक्त किया है। शिवराज तेरह साल तक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे, वहीं रमन सिंह पंद्रह साल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रहे, तो vasundhara raje पिछले पाँच सालों से rajasthan की मुख्यमंत्री थी। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और rajasthan में भाजपा की हार के बाद पार्टी ने इन तीनों ही नेताओं को उनके अपने राज्य में नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाया। चर्चा है कि लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी तीनों नेताओं को केंद्र में कोई अहम जिम्मेदारी दे सकती है। rajasthan में Gulab chand katariya को नेता प्रतिपक्ष बना दिया गया है, तो राजेंद्र सिंह राठौड़ को उप नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई है। अब vasundhara raje भी राज्य से बाहर हो गई हैं। इस पर rastriy loktantrik party के राष्ट्रीय संयोजक hanuman beniwal ने bjp की जमकर खिल्ली उड़ाई है और कहा है, vasundhara raje चाहे दिल्ली चली जाएं या लंदन, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। राज्य को नई जिम्मेदारी मिलने पर आरएलपी सुप्रीमो hanuman beniwal ने कहा कि vasundhara raje को कोई नई जिम्मेदारी नहीं दी गई है, बल्कि पार्टी ने उनको rajasthan की राजनीति से निकालकर फेंकने का काम किया है। बेनीवाल ने कहा है कि अगर ये काम भारतीय जनता पार्टी विधानसभा चुनाव से पहले कर देती तो राज्य को सीएम पद से अगर वो हटा देते तो rajasthan के अंदर दूसरी ही कोई स्थिति होती। उन्होंने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी और शाह भारतीय जनता पार्टी की मुख्यमंत्री vasundhara raje को पाँच साल तक संरक्षण देते रहे। ये सब मिलीजुली का खेल है। अब vasundhara raje चाहे दिल्ली चली जाए या लंदन, लोकसभा चुनाव में भाजपा की स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं रहेगी। उन्होंने साथ ही एक बड़े आंदोलन का ऐलान भी किया है। बेनीवाल ने कहा है, अब नेता प्रतिपक्ष कोई बने ना बने इससे क्या फ़र्क पड़ता है, हम वर्तमान सरकार से भी मांग करेंगे खान घोटाले से लेकर बजरी घोटाले तक जितने भी घोटाले हुए हैं उनकी निष्पक्षता से जांच की जाए। उन्होंने ये भी कहा कि जांच की मांग को लेकर वो आंदोलन करेंगे और जांच कराने के लिए जो मौजूदा सरकार है उस पर दबाव बनाकर रखेंगे। बेनीवाल का कहना है कि मौजूदा स्थिति में भाजपा ही उनकी दुश्मन है और वो कभी भी bjp में दोबारा नहीं जाएंगे। उन्होंने कहा कि rastriy loktantrik party ही आने वाले समय में सत्ता पर काबिज होगी। सियासत की ऐसी ही खबरों के साथ में फिर आपसे रूबरू होंगे, तब तक आप dhamchik मचाते रहिए।